नमस्कार संस्कृत के प्रिय विद्यार्थियों, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है magnet brains hindi medium पर। मैं पंकज तिवारी। जैसा कि मैंने आपसे वादा किया था कि मैं बहुत जल्द आपके लिए आपका अगला पाठ लेकर के आऊंगा, तो आज हम लोग पढ़ने वाले हैं संसारसागरस्य नायकाः, संसार सागर का नायक कौन है, इस पाठ पर हम चर्चा करेंगे। लेकिन उससे पहले मैं आपको बता दूं कि भारत का एकमात्र ऐसा प्लेटफॉर्म जो आप लोगों को दे रहा है 100% फ्री एजुकेशन। 100% फ्री एजुकेशन का मतलब समझते हैं ना, निःशुल्क, कोई भी रुपया पैसा आपसे नहीं लिया जाता है। और आपको दिए जाते हैं दो प्लेटफॉर्म, एक तो मैग्नेट ब्रेन्स इंग्लिश मीडियम और magnet brains Hindi medium. English medium पर केजी से लेकर के ट्वेल्थ क्लास तक की संपूर्ण कक्षाओं का संपूर्ण पाठ्यक्रम बिल्कुल और बिल्कुल आपको फ्री दिया जाता है। रही बात हिंदी मीडियम की, तो हिंदी मीडियम पर कक्षा छठवीं से लेकर के बारहवीं तक का, चाहे आप दिल्ली बोर्ड से हो, bihar board से हो, एमपी बोर्ड से हो और यूपी बोर्ड से, राजस्थान बोर्ड से, कहीं से भी हो, संपूर्ण पाठ्यक्रम बिल्कुल और बिल्कुल आपको फ्री दिया जाता है। तो डर किस बात का, देर किस बात की, जल्दी से जल्दी आप चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। और मैं आपको बताऊं, मैग्नेट ब्रेन्स के द्वारा कक्षा छठवीं से लेकर के बारहवीं तक के हिंदी मीडियम और इंग्लिश मीडियम के बहुत ही सुंदर तरीके से शिक्षकों के मार्गदर्शन में और क्वालिटी कंटेंट के साथ आपको नोट्स भी प्रोवाइड कराता है। वो नोट्स जो आपकी परीक्षा में बेहतर से बेहतर नंबर लाने में आपकी मदद करेंगे। तो जल्दी से जल्दी आप लिंक इन डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाकर के ई नोट्स और ई बुक्स की जानकारी भी ले लीजिएगा, ध्यान रखेंगे। चलिए अब हम लोग चलेंगे अपनी क्लास पर। आज हमारी जो क्लास रहेगी वो है, सामने देखिएगा लिखा है कक्षा आठवीं संस्कृत संसारसागरस्य नायकाः अष्टमः पाठ। अब हम लोग आठ पाठ पर पहुंच चुके हैं, सात पाठ हमारे पूरे हो चुके हैं, अब आठवां पाठ हमारा शुरू होना है, अनुवाद भाग एक। तो आप लोग अपनी पुस्तक जरूर ओपन कर लेना है, खोल के रख लीजिए और बहुत अच्छे से हम लोग पढ़ेंगे। देखिए एक बार सिलेबस हमारा स्कूल ओपन होने से पहले आपका मार्च सेशन जैसे ही शुरू हुआ तो मार्च के बाद अब हम लोगों की वैकेंसियां भी, जो छुट्टी की जो होती है ना, तो वो छुट्टी भी हमारी अब समाप्त हो जाएंगी। जब आप लोग अपने सेशन पे चलेंगे तो एक बार आपकी कंप्लीट हो जाएगी पूरी संस्कृत, और जब आपकी संस्कृत कंप्लीट हो जाएगी तो फिर आप लोग रिवीजन करेंगे, तो फिर देखिए नंबर कैसे आते हैं। ध्यान रखिए, पाठ के परिचय पर चलते हैं हम लोग। सबसे पहले हमारा क्या होता है, पाठ का परिचय। यहाँ पर क्या लिखा है, प्रस्तुत पाठ अनुपम मिश्र की कृति, अनुपम मिश्र इसके लेखक है, ध्यान रख लेना, अनुपम मिश्र की कृति आज भी खरे हैं, ठीक है ना। आज भी जो मतलब उन्होंने कह दिया, आज भी मतलब लोगों के दिल और दिमाग पर छाई हुई है अनुपम मिश्र जी की ये कृति। तालाब के संसार सागर के नायक, तालाब के और संसार सागर के, यहां पर एक तालाब का उदाहरण दिया गया है। जैसे हमारा पूरा विश्व है, संसार है, यह भी हमारा एक तालाब है। तालाब के संसार सागर के नायक नामक अध्याय से लिया गया है और इसमें विलुप्त होते जा रहे पारंपरिक ज्ञान, जो मतलब आज हमारी पुरानी रीति रिवाज हैं, आज धीरे धीरे वो सब कुछ क्या हो रहा है, विलुप्त हो रहा है। इस पर लोगों का कोई भी ध्यान नहीं है।
कौशल एवं शिल्प कला के शिल्प के धनी गजधर के संबंध में चर्चा की गई है। कौशल एवं शिल्प, शिल्प कलाएं बहुत चलती थी पहले, मतलब आपकी टंकन पद्धति, दीवारों पर चित्र बनवाना, लोगों के अंदर बहुत सारी शिल्प कलाएं होती थी। तो उन सारी चीजों का आज क्या है, यहाँ पर इस पे चर्चा की गई है। पानी के लिए मानव निर्मित तालाब और बावड़ी जैसे निर्माणों का निर्माणों को लेखक ने यहाँ संसार सागर के रूप में चित्रित किया है। देखिए, तालाब और बावड़ी, बावड़ी का मतलब भी एक तरह से छोटी छोटी हमारी तलैया जिसके बोलते हैं, तालाब थोड़ा बड़ा होता है और छोटे छोटे हम लोग पानी के स्रोत बना देते हैं, जिससे क्या होता है, जिससे पशु पक्षी जीव जंतु और फसल आदि के लिए जिनका उपयोग किया जाता है। तो इस प्रकार की यहाँ इस लेखक ने यहाँ पर वर्णन किया है और वर्णन करते हुए आज इस पाठ को आगे की ओर ले गए। यहाँ पर पाठ का सार है, मतलब इस पाठ में जो जो कुछ आज होने वाला है उस पर हम लोग यहाँ थोड़ा सा चर्चा करेंगे। देखिए, अनुपम मिश्र की एक प्रसिद्ध रचना है, अनुपम मिश्र की एक प्रसिद्ध रचना है, आज भी खरे हैं। तालाब प्रस्तुत पाठ इस रचना के संसार सागर के नायक नामक अध्याय से संग्रहित है और यहाँ लेखक ने मानव निर्मित तालाब आदि को संसार सागर का नाम दिया है। इसमें विलुप्त हो रहे पारंपरिक ज्ञान और शिल्प के धनी गजधर के संबंध में चर्चा की गई है। ठीक है, फिर लिखा है पाठ का सार इस प्रकार से, पूरे पाठ का सार जरूर देखिएगा यहाँ ध्यान से। यहाँ लिखा है सैकड़ों हजारों तालाबों का निर्माण अपने आप नहीं हुआ। जो सैकड़ों हजारों हमारे नदी तालाब हैं, तो नदियों का तालाब तो प्रकृति की देन होती है नदियों का, लेकिन जो तालाब हैं वो बनाए जाते थे, तो सैकड़ों हजारों तालाबों का निर्माण अपने आप नहीं हुआ है। हम उन महान शिल्पकारों को भूल गए हैं। ये तालाब ही संसार सागर है। नूतन समाज ने इस इन कलाकारों को भुला दिया है। जो आजकल नए नए कलाकार आ रहे हैं वो पुराने कलाकारों को क्या कर गए हैं, अब भुलाते जा रहे हैं, उन पर उनका ध्यान ही नहीं है। प्रतिदिन नई नई विधियां, देखिए यहां आ गया है, प्रतिदिन नई नई विधियों का आविष्कार हो रहा है, परंतु किसी को भी ज्ञात नहीं है कि पूर्व निर्मित इन निर्माणों की गहराई को कौन माप सकता है। आज जो अज्ञात नाम हैं वे पहले बहुत प्रसिद्ध थे। संपूर्ण देश में ये कलाकार निवास करते थे। तालाबों को बनाने वालों के लिए गजधर यह सम्मान सूचक शब्द था। जो गज भर माप को धारण करते थे उन्हें गजधर कहा जाता है। ये गजधर समाज की गहराई को भी मापते थे, इसलिए वे संसार सागर के नायक भी है, नायक भी थे। ठीक, अब ये जैसे कोई तालाब हुआ उसकी गहराई को मापना, लोगों की गहराई की सोच को मापना, तो ये हमारे जो ऐसे विशेष व्यक्ति होते थे उनको गजधर के नाम से यहाँ संबोधित किया करते थे।
अब यहां से हमारा क्या है, पाठ प्रारंभ होता है। पाठ को देखिएगा ध्यान से, यहां क्या लिखा हुआ है कि आसन ते अज्ञात नाम नामा नः सतशः सहस्त्रशः तडागा सहसैव शून्यात् न प्रकटीभूता इमे इव तडागाः अत्र संसार सागराः इति। एतेषाम् आयोजनस्य नेपथ्ये निर्मापयति तृष्णाम् एकैकं निमृता निर्माताऋणां च दशकम् आसीत्। एतत् एककं दशकं च आहृत्य शतकं सहस्रं वा रचयत् स्म। परं विगतेषु द्विवर्ष द्विशतवर्षेषु नूतन पद्धत्याः समाजेन यत् किंचित् पठितं पठितेन तेन समाजेन एककं दशकं सहस्रकञ्च इत्येतानि शून्ये एव परिवर्तितानि। ध्यान रखना। अब यहाँ पर उन्होंने क्या है, पूरा जो अभी हम लोगों ने पाठ का सार देखा है उसके आधार पर ही है। यहाँ पर क्या कहा कि आसन ते अज्ञात नामना, बोले ये बहुत सारे अज्ञात नाम थे जिनको हम नहीं जानते हैं। सतशाह, सतशाह का मतलब सौ, सौ, सहस्त्रशाह मतलब हजार, जो हमारे सौ हजार कौन है, तड़ागा माने तालाब, सहसैव अचानक से क्या हो गए हैं, शून्यात, शून्य से पहुंच गए हैं, जो आज आज तक बने हुए हैं उनकी बात कर रहे हैं। न प्रकटीभूता मतलब अपने आप नहीं ये प्रकट हुए, किसी ना किसी ने, शून्य मतलब होता है अपने आप से, पृथ्वी से उत्पन्न नहीं हुए, ये कहीं ना कहीं ये बनाए गए हैं। फिर इसके बाद इमे इव तड़ागा अत्र संसार सागर से इति, यह ही तालाब यहाँ पर संसार सागर कहलाता है। एतेषाम आयोजनस्य नेपथ्ये, इन इन सभी का आयोजन नेपथ्य मतलब पीछे से, निर्मापयति तृष्णाम एक एकम, उनमें से एक एक के द्वारा निर्माता और सत दस का मतलब कई दशकों से थे। एतत् एकम दशकम चा, जे जिसमें से एक से और एक और दस सभी आहृत शतकम सहस्त्रम व रचयत, मतलब उन्होंने सौ से लेकर के हजारों तक की क्या रचनाएं की। परम विगतेषु, परंतु विगतेषु माने बीते हुए द्विशत वर्षेषु मतलब 200 वर्षों में नूतन पद्धतियां मतलब नई नई नवीन पद्धतियां आई, नई नई विधियां आई, उन विधियों से समाज से यत किंचित पठितम, समाज ने, समाज के द्वारा कुछ पढ़ा गया उन विधियों को, तो पठितेन तेन समाजन, और पढ़ने से ही समाज के द्वारा एकम दशकम सहस्त्र कंचा, एकम दशकम ठीक है ना, एक से लेकर के दस तक, या ये कह सकते हैं कि हम दस से ग्यारह वर्षों तक या एक से ग्यारह सौ वर्षों के बाद सहस्त्रशः हजारों के इत्येतानि शून्य एवं परिवर्तता, उन जो हजारों साल पुराने हैं, जो लोगों के द्वारा शून्य से इन तालाबों का क्या किया गया था, निर्माण किया गया था, उनको क्या है शून्य में परिवर्तित कर दिया, लोग उनको भुला चुके।
ठीक, और भुलाने के बाद अब नई नई विधियों को लोग प्रयोग में ला रहे हैं और सारी चीजों को भुला चुके हैं। अब यहाँ पर आप देखिएगा, जैसे के लिखा है तो ये बहुवचनांत पद है, ते सहतौते तो ये भी बहुवचनांत पद दे दिया है। ठीक, अब यहाँ पर देखें तडागाह तो बहुत सारे तालाब है, तो जैसे रामाह रूप आपने बालकाह रूप देखा हुआ है, बालकाह ये जैसे रूप दिया हुआ है आपने, तो यहाँ पर भी आपका बहुवचनांत रूप है और तडागाह में भी आपका बहुवचनांत रूप है। सहसा प्लस एव तो सहसैव दिया हुआ है, देखिए यहाँ सहसा प्लस एव तो यहाँ पर आपका हो जाएगा बड़ा आ और ए, तो आ के बाद ए आने पर आई हो जाता है, तो यहाँ वृद्धि संधि हो गई है, तो यहाँ बन जाएगा आपका सहसैव। देखिए ऐसा आई की मात्रा लगेगी तो दो हो जाएंगे, एव का आपका वा लग जाएगा सहसैव, तो यहाँ पर आपकी वृद्धि संधि। शून्यात में जैसे आप रूप देखते हैं बालकात, पंचमी विभक्ति में बनता है बालकात, ठीक है, तो ये पंचमी विभक्ति तो यहाँ शून्यात लगा है तो पंचमी विभक्ति यहाँ पर भी हो गई। ठीक, यहाँ बहुवचनांत पद है, यहाँ बहुवचनांत पद है, अत्र आपका अव्यय लगा हुआ है, संसार सागरा में भी प्रथमा का बहुवचन रूप लगा हुआ है। फिर एतेषाम में षष्ठी विभक्ति का बहुवचन, आयोजनस्य में षष्ठी विभक्ति का एक वचन रूप लगा है। ठीक, फिर यहाँ पर भी निर्मापयतीर्णाम, तो यहाँ पर भी आपका षष्ठी का बहुवचन रूप लग गया है। एक एकम निर्मातृणाम, यहाँ पर भी आपका षष्ठी का बहुवचन, आसीत मतलब था, अस धातु का योग हो जाएगा। ठीक, फिर इसके बाद सतकम द्वितीय विभक्ति द्विशत वर्षेषु, यहाँ सप्तमी का बहुवचन रूप लग जाएगा। यहाँ पर आपका पद्धत्या, ठीक, पद्धत्या यहाँ पर लगा हुआ है तो तृतीया का पद्धति पद्धताम पद्धत, ठीक, तो यहाँ जैसे आपका बनता है कौन सा, जननी जननीम जनन्या, वैसे पद्धति पद्धतिम पद्धत्या, तो यहाँ तृतीया का एक वचन, समाजेन में तृतीया का एक वचन लगा हुआ है। यहाँ पठितेन में भी आपका तृतीया का एक वचन, फिर यहाँ तृतीया का एक वचन, यहाँ तृतीया का एक वचन रूप लग गया। यहाँ पर आपका ये सहस्त्र कम हो जाएगा और चा, तो यहाँ अनुनासिक संधि में परिवर्तन, ये बहुवचना इति प्लस एतानी बराबर इत्येतानी, और संधि का प्रयोग भी हो जाएगा। सप्तमी का एक वचन, यहाँ अव्यय लग जाएगा परिवर्तितानी, तो यहाँ पर भी आपका परिवर्तितम परिवर्तिते परिवर्तितानी, तो ये भी आपका बहुवचनांत रूप लगा हुआ है। ठीक है, तो मतलब तालाबों को लोग जो हमारी पुरानी शिल्पकला थी लोग उनको भुलाते जा रहे हैं, जो हजारों हजारों साल की थी। के का मतलब होता है कौन, अज्ञात नामना का मतलब अज्ञात या अपरिचित नाम वाले। वे कौन थे अपरिचित नाम वाले जिनको हमने क्या कर दिया, भुला दिया। सहस्त्रशाह मतलब होता है हजारों, और सहसैव का मतलब होता है अचानक से ही। इमे एव मतलब ए ही, और नेपथ्य का मतलब पर्दे के पीछे से। पर्दे के पीछे से एक आवाज आती है कि जो हमारे पुराने अज्ञात जो गजधर थे, जो शिल्पकार थे, उनको लोगों ने क्या कर दिया, भुला दिया। एक एकम माने होता है इकाई, दशकम का मतलब दहाई, और रचयत एक इकाई और दहाई, रचयत माने रचना करते हैं, आसन का मतलब थे और शतशाह का मतलब सैकड़ों।
ताडागाह माने अनेक अनेक सैकड़ों तालाबों की रचना हुई थी, जिनको हमने आज प्रकटीभूता माने प्रकट हुए। एतेषाम का मतलब इनका, एतेषाम का मतलब इनका मतलब उन्होंने सीधा सीधा ये कह दिया है कि जो सैकड़ों हमारे तालाब निर्मित हुए थे उनको लोगों ने क्या कर दिया, भुला दिया। तो निर्मापयितृणाम मतलब बनवाने वालों का, और निर्मातृणाम का मतलब बनाने वालों का। आहृत का मतलब होता है गुणित होकर के, विगतेषु माने बीते हुए पिछले कितने द्विशत वर्षेषु मतलब 200 सालों में, 200 सालों में पठितेन माने पढ़े हुए के द्वारा, और परिवर्तितानि माने परिवर्तित हो गए हैं। और यत किंचित का मतलब जो कुछ, यत किंचित का मतलब जो कुछ, नूतन का मतलब नई विधि के आ जाने से, शून्य माने शून्य में, और शतकम का मतलब सैकड़ा, और सहस्रकम का मतलब हजार। ठीक, अब यहां पर आप जो पूरा पाठ पढ़ रहे हैं उस पाठ को ध्यान से समझने की कोशिश करना। यहां पर क्या कहा गया है, उन्होंने ये कहा है कि देखिए वे अज्ञात नाम वाले कौन थे जिन्होंने तालाबों का निर्माण किया था, उन्हीं की बात यहाँ चल रही है। उन्होंने कहा वे अज्ञात नाम जिनका नाम कोई जान नहीं रहा है, वे अज्ञात नाम वाले कौन थे? तो सैकड़ों व हजारों तालाब अचानक ही शून्य से प्रकट नहीं हुए। ये तालाब ही यहाँ संसार सागर है, ये तालाब ही क्या है, यहाँ संसार सागर है। और इनके आयोजन का पर्दे के पीछे बनाने वालों की इकाई और बना बनने वालों की दहाई है, दहाई थी। यह इकाई व दहाई गुणित होकर सौ तथा हजारों की रचना करते थे। यही हजारों हजार रचनाएं करते थे जो पर्दे के पीछे रहते थे और अपना नाम नहीं ओपन करते थे। परंतु बीते हुए 200 वर्षों में नई पद्धति के द्वारा समाज ने जो कुछ पढ़ा है उस पठित समाज ने इकाई, दहाई और हजारों को शून्य में ही बदल दिया है। मतलब जो लोगों ने हजारों हजार रचनाएं की थी गुणित होकर के, वो सारी चीजें आज की नई विधियों ने शून्य कर दिया। मतलब पुराने लोगों ने जो इतने बड़े बड़े मकानों को बनाया, इतनी बड़ी बड़ी बिल्डिंगों को बनाया, आज नई तकनीकी आ रही है तो एक क्षण भर में उनको मिटा करके नई तकनीकी से बनाने लगे। एक मैं आपको उदाहरण दे रहा हूं, ऐसा नहीं कह रहा हूं कि सारे सब लोग ऐसा करते हैं, हाँ, लेकिन आज पुराने डिजाइन में जो मकान बनते थे लोगों को अब नई जनरेशन को वो अच्छे नहीं लगते हैं। अरे पापा कैसा घर बनाया है, उसको एक मिनट में बुलडोजर के लाए, घर को तोड़वा दिया, नई डिजाइन से मकान को बनाया, उसी जगह में बनाया, उससे दुगना मटेरियल लगाया, लेकिन दूसरी डिजाइन में बना दिया। तो वैसे ही जो पुराने लोगों ने पर्दे के पीछे जिनका कोई नाम नहीं है, उन्होंने हजारों सैकड़ों तालाबों का निर्माण किया, लेकिन नई पद्धति आ गई है तो उन तालाबों को क्या कर दिया, सराबोर कर दिया, शून्य कर दिया, बदल के रख दिया।
फिर इसके बाद आप देखिएगा यहां पर उन्होंने क्या कहा है, ध्यान से देखना आप क्या कहा। अस्य नूतन समाजस्य मनसि इयमपि जिज्ञासा नैव उद्भूता यत् अस्मात् पूर्वम् एतावतः तडागान के रचयन्ति स्म। एतादृशानि कार्याणि कर्तुं ज्ञानस्य यो नूतनः प्रविधिः विकसितः तेन प्रविधिनापि पूर्व संपादितम्। एतत् कार्यं मापयितुं न केव न केनापि प्रयतितम्। अद्य ये अज्ञात नाम्नः वर्तन्ते पुरा ते बहु प्रथिताः आसन्। अशेषे हि देशे तडागा निर्मीयन्ते स्म, निर्मातारोपि अशेषे देशे निवसन्ति स्म। ठीक, अब यहां से भी आप थोड़ा सा ध्यान देना, समझने की कोशिश करना क्या कहा गया है। यहाँ पर भी उन्होंने वही बात कही है जो आप ध्यान से समझने की देखें। वहां पर उन्होंने क्या कि हजारों सैकड़ों जो उन्होंने पहले इकाई बनाई थी वो सब क्या कर दी, आज की नई विधियों ने शून्य कर दी। फिर उन्होंने कहा कि अस्य नूतन समाजस्य, यह जो नई समाज है, नूतन का मतलब नया और समाजस्य का मतलब समाज, इस नई समाज के मनसी माने मन में, ठीक, आज इस नए समाज की नई जनरेशन के मन में इयमपि जिज्ञासा नैव, यह जिज्ञासा, यह जानने की जिज्ञासा न ऐव नहीं है उद्भूता, आज भी उत्पन्न नहीं होती है कि वो पुराने लोग कौन थे जिन्होंने इतने सारे तालाबों का क्या कर दिया, निर्माण कर दिया। यद अस्मात् पूर्वम एतावता तडागान के रचयन्ते, कि इस प्रकार से अस्मात् पूर्वम हम लोगों से पहले जो ये तालाबों का निर्माण हुआ है वो कौन इनकी रचना किया है, आज भी उनके मन में ये जिज्ञासा। अच्छा, जैसे मान के चलिए कि पहले बहुत सारी चीजें होती थी, तो हमारे यहाँ इतने सारे मंदिर बनते हैं बनते हैं, लेकिन कभी आपने सोचा कि इतने बड़े बड़े मंदिरों का बनाने का दिमाग किस में आया होगा, किसने पहले सबसे पहले इसकी मुहिम छेड़ी होगी? कोई भी चीज़ है, जैसे किसने ये सोचा होगा कि तालाब बनवाते हैं उसमें लोगों का नहाने का भी व्यवस्था हो जाएगी, उसमें पशु पक्षी पानी भी पिएंगे, तो किसने ये मतलब दिमाग में किसी के तो आया होगा ना। जैसे मान के चलिए कंप्यूटर कंप्यूटर बनाया तो किसी ना किसी के दिमाग में तो कंप्यूटर आया, तब तो हम लोग जानते हैं कि कंप्यूटर आया है, ठीक। तो किसी ना किसी के द्वारा ये बात आई। आज हम लोग कंप्यूटर के बारे में जानते हैं, आज हम ये जानते हैं कि सबसे पहले किसने क्या किया, तो उसी प्रकार से हमें यह भी जानना चाहिए कि ये सबसे पहले जो तालाबों का निर्माण हुआ वो कैसे हुआ। तडागान की रची, इन तालाबों को किसने बनाया, रचा। इसमें एतादृशानि कार्याणि कर्तुम ज्ञानस्य को यो नूतनः प्रविधि विकसितः। एतादृशानि इस प्रकार से कार्याणि माने कार्य को, कर्तुम माने करने के लिए, ज्ञानस्य माने ज्ञान का, यह नूतनः यह नया नया प्राविधि माने नियम, यह जो नई विधियां हैं उन विधियों से विकसिता माने विकसित होकर के तेन प्राविधि नापि पूर्वम संपादितम, जो इसके द्वारा जो नई विधियां हैं वो जो आज नई विधियों का क्या हुआ है, संपादित हो रही है, यह पुरानी चीजों से ही हो रही है। एतत् कार्यम मापयितुम ना केनापि प्रयतुम, यह सब मापने के लिए कोई प्रयास नहीं किया जा रहा है। अद्य ये अज्ञात नामना, आज ये जो अज्ञात नाम हैं जिन्हें हम जानते नहीं हैं, आज उन अज्ञात नामों को क्या कर रहे हैं, पुराते बहुप्रथिता, प्राचीन काल में ये बहुत प्रचलित थे। ठीक, आसन, ठीक, ये अशेषे ही देशे तडागा निर्मीयन्ते, इन्हीं के द्वारा ही देश में तालाबों का क्या किया गया था, निर्माण किया गया था। और यह जो मापन पद्धति होती थी, ये गहराई को मापते थे, लोगों को मापते थे, इनके द्वारा इन तालाबों का निर्माण किया गया था। आज जो अज्ञात नाम के इससे प्रसिद्ध हैं, प्रसिद्ध हैं, निर्मीयन्ते इसमें निर्माता रूपी अशेषे देशे निवसन्ति, इसमें इन निर्माताओं के द्वारा ही देश में क्या है, ये देश में निवास करते थे। समझ में आया? अब यहां पर देखने की समझ अस्य का यहां पर षष्ठी विभक्ति का एक वचन रूप लग गया है। नूतन समाजस्य में षष्ठी विभक्ति का एक वचन रूप लगा है। मनसी में सप्तमी विभक्ति का एक वचन, मन, ठीक, आज भी मन में क्या है, इयम अपि जिज्ञासा, इयम अलग हो जाएगा, अपि अलग हो जाएगा। नैव में ना प्लस एव, तो यहां आपकी वृद्धि संधि हो जाएगी, यहां पर आ आ जाएगा और यहां ए आ जाएगा, दोनों को मिलाएंगे तो आई बनेगा, ये हमारी वृद्धि संधि हो जाएगी और संधि हो जाकर के यहाँ पद बनेगा नैव बन जाएगा। फिर उद्भूता यद अस्मात्, तो यहाँ आपकी पंचमी विभक्ति लग गई है, एतावता तडागान में आपका क्या हो जाएगा, रामान, द्वितीय विभक्ति का बहुवचन रूप लगा हुआ है। ठीक, कि मतलब कौन, तो यहां हो जाएगा कहा कहू के, तो बहुवचनांत रूप है। रचयति रचयतः रचयन्ति, तो यहां बहुवचनांत रूप लगा है, इसमें आपका था थी थे। ठीक, फिर एतादृशानि बहुवचन कार्याणि बहुवचन कर्तुम में क्री धातु तुमुन प्रत्यय सो कर्तुम बन जाएगा। ज्ञानस्य में षष्ठी का एक वचन, यह में प्रथमा का एक वचन, नूतना में प्रथमा का एक वचन, तेन में तृतीया और विधिना प्लस अपि बराबर विधिनापि, तो यहाँ पर आपका दीर्घ संधि हो जाएगी संपादितम। एतत् कार्यम मापयितुम, माप मापयितुम में भी तुमुन प्रत्यय लगा हुआ है। केन प्लस अपि बराबर केनापि दीर्घ संधि, अद्य अव्यय लगा हुआ है ए, ये आपका बहुवचन है, यह यौ ये यत के रूप है, तो ये बहुवचनांत रूप है। अज्ञात नाम न, तो यहाँ अज्ञात नामों की बात की जाए तो बहुवचन रूप है। वर्तते वर्तेते वर्तन्ते, तो बहुवचन रूप लगा हुआ है। पुरा माने प्राचीन और सातौते, तो ये भी बहुवचन रूप है। बहुप्रथिता माने बहुत प्रसिद्ध थे।
ठीक, अशेषे में सप्तमी का एक वचन, देशे में सप्तमी का एक वचन, तडागा में प्रथमा का बहुवचन रूप लगा है। निर्मीयन्ते, तो ये निर्मीयते, निर्मीयेते, निर्मीयन्ते, तो ये भी आपको ध्यान रखना है क्योंकि आपके पाठों में आया हुआ है। आपको कारक का याद रखना है, विभक्तियों का आपके लिए व्याकरण में सम्मिलित किया गया है एट्थ के लिए, ध्यान रखना। आपकी बुक में भी लिखे हुए हैं, संधियां भी हैं, ठीक। आप जहां पर सबसे पहले जहां चैप्टर लिखे होंगे वहां पर देखना आप, तो संधि भी है आपकी एट्थ क्लास में, और क्या है, कारक भी है आपके उसमें, ठीक। और कारक के साथ साथ फिर वहाँ अव्यय है, फिर अकारांत पुल्लिंग और इकारांत शब्द रूप आदि है। तो ज़्यादा व्याकरण भी नहीं है, लेकिन जितनी उसमें है आपकी बुक में उतना तो आपको ध्यान रखना है, ठीक। फिर यहाँ पर देखें, यहाँ निर्माता प्लस निर्मातारा, निर्माताराह प्लस अपि बराबर निर्मातारोपि, तो यहाँ विसर्ग संधि आपकी हो जाएगी, ठीक। विसर्ग के स्थान पर ओ होकर के आ का आपका अवग्रह हो जाएगा, तो विसर्ग यहाँ आपका विसर्ग संधि। अशेषे में सप्तमी का एक वचन, देशे में सप्तमी का एक वचन, निवसति निवसतः निवसंति, तो ये भी बहुवचनांत रूप लगा हुआ है, ध्यान रखोगे। आगे बढ़ते हैं हम लोग। अब इसके देखिए बहुत सारी चीजें हैं बताने के लिए, तो मैं ज्यादा इस पर आपको चर्चा नहीं कर रहा हूं, मैं जो जरूरी चीजें हैं उन पर मैं चर्चा कर रहा हूं। मनसी में मन में, मनसी का मतलब मन में, उद्भूता का मतलब होता है उत्पन्न हुई, उद्भूता का मतलब उत्पन्न हुई, एतावता का मतलब इनको, एतादृशानी का मतलब ऐसे या इस प्रकार के, ऐसे या इस प्रकार के, प्रविधि का मतलब होता है विधि, और मापयितुम का मतलब होता है मापने के लिए, मापने के लिए। फिर देखें बहुप्रथिता, बहुप्रथिता का मतलब यहां दिया हुआ है बहुत प्रसिद्ध, बहुप्रथिता का मतलब बहुत प्रसिद्ध, और निर्मीयन्ते इसमें मतलब बनाए जाते थे, बनाए जाते थे। इयमपि मतलब यह भी, इयमपि का मतलब यह भी, और केनापि का मतलब किसी ने भी। निर्मातारः मतलब बनाने वाली, निर्मातारः का मतलब बनाने वाली। नैव का मतलब न ही, अस्मात् का मतलब इससे, के का मतलब होता है कौन, के का मतलब कौन। फिर इसके बाद कर्तुम का मतलब होता है करने के लिए, कर्तुम का मतलब करने के लिए, और संपादितम का मतलब बनाया गया। प्रइतितम माने प्रयत्न किया, और अशेषे का मतलब संपूर्ण, नूतन समाजस्य का मतलब नए समाज के, जिज्ञासा का मतलब जानने की इच्छा, और पुरा का मतलब पहले या प्राचीन काल में। तो बहुत सारी चीजें लोगों के अंदर आई प्राचीन काल में, और वो आज तक अपने सामने नहीं आ पाई, ठीक। इस नए समाज के मन में यह जानने की इच्छा भी नहीं उत्पन्न हुई कि इससे पहले इन तालाबों को किसने बनाया था।
ऐसे कार्यों को करने के लिए ज्ञान की जो नई विधि विकसित हुई, उस विधि के द्वारा भी पहले बनाए गए इस कार्य को मापने के लिए किसी ने भी प्रयास नहीं किया। आज जो अज्ञात नाम है, पहले वे बहुत प्रसिद्ध थे। संपूर्ण देश में तालाब बनाए जाते थे, उन्हें बनाने वालों वाले भी संपूर्ण देश में निवास करते थे। मतलब अब ये जो दो पैराग्राफ हम लोगों ने पढ़े हैं, इन दो पैराग्राफों से एक बात तो समझ में आ गई है कि आज की जो नई जनरेशन आ रही है वो बिल्कुल भी इस बात को जानना नहीं चाहती है कि जिसके द्वारा ये पाठ वो ये तालाबों का निर्माण किया गया था, आखिर वो थे कौन, किस क्यों जरूरत समझी। आज भी नई जनरेशन इसको नहीं जानना चाहती है। मापन करने के लिए किसी ने प्रयास नहीं किया कि इन तालाबों का माप क्यों रखा गया। ऐसा ही क्यों है कि तालाब इतनी होनी चाहिए, इतना होना चाहिए, ये स्टेप होना चाहिए, नीचे ऐसा बनाना चाहिए जिससे कि लोग उसमें डूब ना जाएं। तो बहुत सारी चीज़ें होती हैं। आज हम लोग देखते हैं वो तालाब क्या है, स्विमिंग पूल में आपके बदलते जा रहे हैं। आज उन तालाबों का प्रयोग क्या किया जा रहा है, लोग उसको मिटाते हुए जा रहे हैं, लोग अपना विस्तार कर रहे हैं। तालाबों का क्या हो रहा है, पतन हो रहा है। तो लेकिन वो तालाब किसी न किसी उद्देश्य से, पहले लोग क्या करते थे, जंगलों में तालाब बना देते थे, बरसात में पानी गिरा तालाब बन गया, खुदाई करके चले आते थे वो तालाब बन गया, जिससे कि वहाँ के जीव जंतु पशु पक्षी और उसके साथ साथ पानी का स्टोर भी बढ़ जाता था, पानी एकत्रित हो जाता था, जिससे उसका धीरे धीरे वही पानी पेड़ों के लिए भी हो जाता था। बहुत सारा ये दिमाग लगाते थे प्राचीन काल के लोग, लेकिन आज के लोग उन सारी चीज़ों को नहीं समझ रहे हैं, और नहीं समझ रहे हैं तो उसका कारण भी यही है। ठीक, चलिए आगे देखते हैं। हाँ, ये हमारे दो पैराग्राफ इसमें थे और आज की कक्षा हमारी यहीं पर इसको हम लोग पूरा करते हैं। और मैं आपको बता दूं कि दो पैराग्राफों में कहीं भी कोई भी समस्या यदि जा रही हो तो मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर दे देना। कमेंट सेक्शन में देने के बाद आप लोग को ये इसके डाउट्स भी जितने भी हैं वो सारे के सारे आपके समाधान कर दिए जाएंगे। वीडियो को लाइक करते हुए अपने मित्रों तक आपको शेयर जरूर करना है, क्योंकि आठवां पाठ आपका चालू हो चुका है। और संसारसागरस्य नायकाः, इसके पहले और इसके बाद के जो पाठ है बहुत ही मज़ेदार पाठ है, तो ध्यान रखिएगा। और आप सभी को मालूम भी है कि भारत का एकमात्र ऐसा प्लेटफॉर्म मैग्नेट ब्रेन्स ही है जो आप लोगों को 100% फ्री एजुकेशन देने का काम कर रहा है। 100% फ्री एजुकेशन का मतलब तो आप लोग जानते ही हैं कि निःशुल्क शिक्षा, जहां पर कोई भी रुपया पैसा आपसे नहीं लिया जाता है। और जब रुपया पैसा नहीं लिया जाता है तो फिर क्या बात है, पढ़ना ही चाहिए। अपन लोग भी सोचते हैं कि कुछ ना कुछ तो मिलना ही चाहिए, जब पैसा नहीं लग रहा है और सारी चीज़ क्वालिटी कंटेंट के साथ। इसीलिए तो मैग्नेट ब्रेन्स आप लोगों के लिए डबल डबल आपके लिए सुविधाएं दे रहा है। Magnet brains English medium, जो हमारे बच्चे इंग्लिश मीडियम के हैं वो परेशान ना हो, इसलिए उनके लिए magnet brains English medium और magnet brains hindi medium दो प्लेटफॉर्म देता है। तो इसीलिए आप इंग्लिश मीडियम से हैं तो इंग्लिश मीडियम पर जाइएगा और हिंदी मीडियम से हैं तो इसी पर आपको पढ़ना है। इंग्लिश मीडियम पर केजी से लेकर के ट्वेल्व क्लास तक की संपूर्ण कक्षाओं का संपूर्ण पाठ्यक्रम बिल्कुल और बिल्कुल फ्री दिया जाता है। तो घर में भी यदि कोई छोटा है अपने से और बड़ा है तो उनको भी हम सजेस्ट कर सकते हैं कि मैग्नेट ब्रेन्स के द्वारा इंग्लिश मीडियम चैनल जो आपको केजी से लेकर के ट्वेल्व क्लास तक की संपूर्ण कक्षाएं दे रहा है। हिंदी मीडियम पर तो कोई बात ही नहीं है, कक्षा छठवीं से लेकर के कक्षा बारहवीं तक की संपूर्ण कक्षाएं, चाहे छठवीं में हो, सातवीं भी, आठवीं, नौवीं, दसवीं, ग्यारहवीं, बारहवीं, और दिल्ली बोर्ड से हो तो भी आइए, UP board, bihar board, MP board, Rajasthan board, कहीं से भी हो तो आपको हिंदी मीडियम चैनल आपके लिए तत्पर है, हमेशा है। तो जल्दी से जल्दी आप लोग सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बेल आइकन को दबाना बिल्कुल भी मत भूलिएगा, क्योंकि नए वीडियो की अपडेट आप तक पहुंचेगी और नए वीडियो को आपको यदि चाहिए तो फिर घंटी तो बजानी पड़ेगी। और आप सभी को मालूम है कि मैग्नेट ब्रेन्स के द्वारा कक्षा छठवीं से लेकर के कक्षा बारहवीं तक के हिंदी मीडियम और इंग्लिश मीडियम के बहुत ही सुंदर तरीके से शिक्षकों के मार्गदर्शन में नोट्स भी प्रोवाइड कराए जाते हैं। तो नोट्स की जानकारी के लिए आपको लिंक इन डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाना होगा। नीचे जाएंगे वीडियो में तो ई नोट्स और ई बुक्स ये दो आइकन मिलेंगे, इसकी संपूर्ण जानकारी आपको वहां से प्राप्त हो जाएगी। ठीक है, तो ध्यान रखिएगा, भूलिएगा नहीं। इंस्टा, टेलीग्राम, ट्विटर आदि पर भी यदि जुड़ना चाहते हैं, फेसबुक आदि पे, तो भी आप वहां पर जुड़ सकते हैं। तो वहां भी जाइएगा मस्ती के साथ और मैग्नेट ब्रेन्स के साथ बहुत सुंदर सुंदर वीडियो आप प्राप्त कर सकते हैं। बहुत जल्द मिलेंगे अगले वीडियो के साथ, तब तक के लिए जयतु संस्कृतम, जयतु भारतम।